हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश और आंधी की वजह से कई पेड़ गिर गए। जी हाँ दोस्तों, नोएडा में तेज बारिश हुई और आंधी इसी की वजह से कई पेड़ गिरे और पश्चिमी यूपी के कई शहरों में भारी बारिश देखने को मिली है। वहीं बरेली में दोस्तों आठवीं तक के स्कूल को बंद कर, कर दिया गया है। वहीं दोस्तों उत्तर प्रदेश में भारी गर्मी के बीच कई जगहों पर तेज बारिश का अभी भी दौर जारी है। राज्य के एक हिस्से में लोग जहां उमस से परेशान, वहीं दूसरी तरफ बारिश का मौसम बना हुआ है। वहीं प्रदेश में दोस्तों आज कई जिलों में बरेली सहित कई जगहों पर भारी बारिश का मौसम पूरी तरीके से बदल गया। वहीं बीते चौबीस घंटे में मध्य यूपी सहित कई हिस्सों में बारिश हुई और मौसम विभाग ने दोस्तों आज शाम को लेकर भी कई जगहों पर रात में और जगह जगह पर बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना जताई जा रही है और इस दौरान मेघ गर्जन के साथ आकाशीय चमक होने के भी आसार जताए जा रहे हैं। आंचलिक मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक राजधानी लखनऊ और आसपास के क्षेत्रों में दोस्तों आज अधिकतम तापमान तैंतीस डिग्री और न्यूनतम तापमान छब्बीस डिग्री सेल्सियस रहने के आसार है। लखनऊ सहित अधिकांश जनपदों में दोस्तों आज सुबह से ही शुरुआत में सामान्य से मौसम यहाँ पे बारिश हो रही है और दोपहर बाद भी दोस्तों रात तक कुछ जगहों पर भारी मौसम बदल सकता है और कई जिलों के अंदर अच्छी खासी बारिश देखने को मिल सकती है। तो किन किन जिलों के अंदर बारिश होगी, किन किन जिलों के अंदर नहीं, अभी कहाँ कहाँ बारिश हो रही है, इन सब की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी इसको दबाकर इस ऑल पे जरूर से क्लिक कर देना। इतना करने के बाद नीचे कमेंट में जाना और यहाँ आप अपने जिले और अपने गाँव का नाम जरूर से लिख देना ताकि आपके गाँव में और आपके जिले में जब भी बारिश संबंधी कुछ भी गतिविधियाँ हो तो उन सब की जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुँचा पाऊँ। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी की। तो यूपी में मौसम तेजी से करवट ले रहा है। आज दोपहर तक 12 बजे नोएडा में तेज बारिश हुई और दिन में अंधेरा छा गया। लोगों को हेडलाइट जलाकर गाड़ियां चलानी पड़ी। आंधी से कई जगहों पर पेड़ गिर गए। वहीं मथुरा, बरेली, सहारनपुर में भी बारिश हुई है। बरेली में बारिश अधिक होने से आठवीं तक के स्कूलों की छुट्टी करनी पड़ी है। मौसम विभाग ने आज 35 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है और ऐसा अनुमान है कि बंगाल की खाड़ी से आ रही नम हवाओं के चलते यूपी में बारिश का सिलसिला अभी तीन दिन तक और बढ़ गया है। और मौसम विभाग ने दोस्तों आने वाले तीन की बजाय दो से छः दिन तक वो बारिश का अनुमान यहाँ पर जारी किया है। वहीं दोस्तों गाजियाबाद में भी सुबह से अचानक मौसम बदलने से तेज बारिश हुई और अच्छी खासी बारिश देखने को मिल रही है। वहीं नोएडा में तेज हवाओं के साथ बारिश ने कई जगहों पर पेड़ गिरने की भी दोस्तों अभी अभी सूचना मिल रही है। वहीं मेरठ में अचानक आसमान में बादल गिर गए और तेज बारिश भी अभी हो रही है। वहीं गाजियाबाद में तेज हवाओं से होर्डिंग पर लगा एक ट्रक के ऊपर जा गिरा, जिसकी वजह से ट्रक को यहां पर काफ़ी देर तक रुकना पड़ा है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक कानपुर, लखनऊ, उन्नाव, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा, अयोध्या, एटा, मैनपुरी, कन्नौज, इटावा, औरैया और कानपुर देहात, बाराबंकी, रायबरेली, फतेहपुर, अमेठी, बलिया, प्रतापगढ़, प्रयागराज, गोंडा, श्रावस्ती और बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज, गोरखपुर, अम्बेडकर नगर, देवरिया, कुशीनगर, गाजीपुर, चंदौली, सोनभद्र, जौनपुर, वाराणसी में भी बिजली गिरने के साथ यहाँ पे भारी बारिश की आज चेतावनी जारी की गई है। कुल मिलाकर इन पैंतीस जिलों में आज भारी बारिश का अलर्ट जारी हुआ। रात में भी और दोस्तों कई जिलों के अंदर बारिश भी हो रही है। वहीं दोस्तों मथुरा में बारिश के दौरान हुई है और यहाँ पे तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। बरेली में बारिश के चलते आठवीं तक के स्कूलों को बंद कर दिया गया और दोस्तों परसों से यहाँ पे फिर से यहाँ पे स्कूल खुलने वाले हैं। बरेली में दोस्तों आज सुबह से ही भारी बारिश हुई, करीब डेढ़ घंटे तक झमाझम बारिश के कई इलाकों में पानी भर गया है और बारिश के चलते आज आठ तक के सभी स्कूलों को बंद रखने का आदेश दिया गया है। वहीं दोस्तों कल रहे ऐसे में कल संडे और परसों स्कूल खुलने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग ने आज बारिश की चरक, चमक और गरज के साथ बिजली गिरने की चेतावनी जारी किया। बीएससी विनय कुमार ने बताया कि यहाँ पे दोस्तों आज बारिश के चलते ये निर्देश जारी किया गया है, जिसमें बच्चों और शिक्षकों को कहीं जल भराव और बारिश से परेशानी का सामना ना करना पड़े। वहीं कानपुर के सीएसए यूनिवर्सिटी के मौसम विज्ञानी डॉक्टर एस सुनील पांड्यन क्या कहना है कि बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र अभी झारखंड के सटे इलाके पर है और अगले दो दिन में झारखंड और दक्षिण बिहार पहुंचने की संभावना है। नम हवाएं यूपी की तरफ भी तेजी से बढ़ रही हैं और इसके असर से यूपी में दोस्तों लगातार बारिश का दौर जारी है। बारिश के बाद भी दोस्तों रेड जोन में यूपी है। बीते एक सप्ताह से बारिश को लेकर रोजाना येलो अलर्ट जारी किया जा रहा है। वहीं बादल भी जमकर बरस रहे हैं, लेकिन बारिश का आंकड़ा औसत बारिश से बावन परसेंट अभी तक कम है। बीते एक सप्ताह में दोस्तों यहाँ पे औसतन छत्तीस पॉइंट पचास एम एम बारिश होनी थी और वहाँ पर दोस्तों सिर्फ सत्रह पॉइंट पचास एम एम ही बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई है। किसी किसी जिले में दोस्तों एक ही दिन में बीस से पचास एम एम और बारिश तक यहाँ पे बरस जा रही है। हालांकि पूरी यूपी की खाड़ी में धान की फसलों पर बारिश का पानी कुछ ज़्यादा ही मेहरबान नहीं हुआ है। ऐसे में धान बोने वाले किसानों को सिंचाई करनी पड़ रही है। वहीं दोस्तों कल भी कई जिलों के अंदर भारी बारिश देखने को मिली। रायबरेली में यहाँ पे तिहत्तर एम एम बारिश हुई है, अयोध्या में तिरपन पॉइंट छः एम एम बारिश हुई है, शाहजहाँपुर में अठारह एम एम और बहराइच में दस एम एम और बाराबंकी में यहाँ पे नौ पॉइंट चार एम एम, उन्नाव में चार पॉइंट पाँच एम एम, फतेहपुर में चार एम एम, मैनपुरी में एक पॉइंट पाँच एम एम और कानपुर में एक पॉइंट दो एम एम, आगरा में जीरो पॉइंट नौ एम एम, अलीगढ़ में जीरो पॉइंट आठ एम एम और वाराणसी में जीरो पॉइंट छः एम एम बारिश दर्ज की गई है। वहीं दोस्तों वाराणसी में भी कल शाम तेज बारिश हुई, जिससे कई स्थानों पर जल भराव हो गया, जिससे लोगों को आने जाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। वहीं इटावा में भी रुक रुक कर बारिश हो रही है और सिविल लाइन के पास अंडरग्राउंड अंडरपास में यात्रियों की भरी बस और कुछ कारें फंस गई। काफ़ी मशक्कत के बाद लोगों ने रेस्क्यू किया गया और इस काम में जेसीबी की भी मदद ली गई है। बरेली में सुबह से ही बारिश हो रही है, हो रही थी और लेकिन दोस्तों उस समय काफ़ी मौसम साफ है और मौसम विभाग ने दोस्तों तेरह जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया, जबकि पच्चीस जिलों में चमक गरज के साथ बारिश का अनुमान है। आज बारिश में सबसे ज़्यादा असर यू, पूरी यूपी में देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों जेसीबी की मदद से कार को निकाला जा रहा है और यहीं अंडरपास में यात्री फंस गए और यात्रियों को सुरक्षित निकाला गया है। वहीं पश्चिमी यूपी के तेरह जिलों में भारी बारिश के मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी यूपी के तेरह जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया, जिसमें सहारनपुर, मुजफ्फरपुर, बिजनौर, बागपत, मेरठ, रामपुर, मुरादाबाद, बदायूं और बरेली और शाहजहांपुर और झांसी, ललितपुर, फर्रुखाबाद शामिल हैं। यहाँ पर चमक गरज के साथ तेज बारिश हो सकती है। वहीं पूरी यूपी के 25 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया। इसके अलावा पूरी यूपी के 25 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया। इसके इसमें कानपुर नगर, कानपुर देहात, रायबरेली और फतेहपुर, बांदा, जालौन, अमेठी, प्रतापगढ़, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर, सुल्तानपुर, जौनपुर, अम्बेडकर नगर, बस्ती, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, गोरखपुर, देवरिया और बलिया, गाजीपुर, मऊ, आजमगढ़ और वाराणसी, सोनभद्र जिले शामिल हैं। कुल मिलाकर यहाँ पे इन जिलों के अंदर अच्छी खासी बारिश देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों बारिश का सिलसिला जारी रहने वाला है और आने वाले चार से पाँच दिनों तक ये बारिश ऐसे ही जारी रहेगी और साथ में बिजली गिरने का भी येलो अलर्ट जारी किया गया है और बारिश से ज़्यादा असर पूरे जिलों में देखने को मिल सकता है। वहीं बीते बीस दिनों की बारिश की बात करें तो दोस्तों पिछले तेरह साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। तेरह साल में इतनी भयंकर बारिश दोस्तों कभी भी नहीं हुई है यहाँ पे बिहार के, ये यूपी के अंदर। तो कुल मिलाकर यूपी में अच्छी खासी अभी बारिश देखने को मिल रही है।